जय श्री कृष्णा, राधे राधे फ्रेंड, मैं भारती स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल Bharti ka Bhakti Bhav में। कार्तिक मास भगवान विष्णु व माँ लक्ष्मी का प्रिय मास है। इस महीने में किया गया दान व व्रत सामान्य महीने की तुलना में किए गए दान व व्रत से कई गुना फलदायी है। कार्तिक मास में कई प्रकार के व्रत रखे जाते हैं, उनमें से एक है तारा भोजन। इसमें कार्तिक मास के प्रारंभ से लेकर पूर्ण माह तक व्रत करते हैं। इस पूरे महीने में व्रत रखने वाले लोग रात के समय तारों को अर्घ्य देकर भोजन करते हैं तथा व्रत के अंतिम दिन कार्तिक के व्रत का उद्यापन किया जाता है। आज मैं ये वीडियो स्पेशल उन लोगों के लिए लेकर आई हूँ जो तारा भोजन के व्रत रखना चाहते हैं या रख रहे हैं। इस वीडियो में आपको तारा भोजन से संबंधित सभी जानकारी मिलेगी, इसलिए वीडियो को प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा और पूरा देखिएगा। तारा भोजन के व्रत तीन साल के लिए रखे जाते हैं। जो लोग तारा भोजन के व्रत शरद पूर्णिमा से शुरू करते हैं वो लोग कार्तिक शुक्ला पूर्णिमा को व्रत का समापन करके उसके अगले दिन मंगसर कृष्ण पक्ष की पड़वा को या उससे भी अगले दिन मंगसर की कृष्ण पक्ष की दूज, जिसे सुंदर दूज कहते हैं, को व्रत का उद्यापन करके व्रत खोल सकते हैं। और जो लोग कार्तिक की कृष्ण पक्ष की पड़वा से व्रत प्रारंभ करेंगे उन्हें सुंदर दूज को ही व्रत खोलना है। कुल मिलाकर इकतीस दिन पूरे होने चाहिए। व्रत रखने वाले को सुबह जल्दी उठकर सूर्योदय से पूर्व ब्रह्म मुहूर्त में शीतल जल में किसी पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए। नदी में स्नान न कर पाएं तो घर पर ही श्री हरि का ध्यान करके गंगा जल डालकर शीतल जल से स्नान कर लें। उसके पश्चात भगवान विष्णु व तुलसी, पीपल, पथवारी का पूजन करें। हो सके तो प्रतिदिन मंदिर जाकर पूजा पाठ करें। कार्तिक महात्म्य में सुने व तारा भोजन की कहानी कहें। व्रत रखने वाले को जैसा मैंने पहले कहा पूर्ण दिन निराहार रहकर रात को भोजन करना है, परंतु आप सुबह जल्दी पूजा पाठ से निवृत्त होकर जब तक तारे हैं साढ़े पाँच या पौने छः बजे तक चाय, दूध या उसके साथ फ्रूट, ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। यदि आप मंदिर जाते हैं और आपको सुबह चाय पीने का समय नहीं मिलता है तो आप दिन में एक बार बारह बजे के करीब चाय या पानी पी सकते हैं। उससे पहले व बाद में कुछ भी खाना या पीना नहीं है। तुलसी और पथवारी पर दोनों समय दिया बत्ती जरूर करनी है। व्रत रखने वाले को पूरे माह ब्रह्मचर्य का पालन करना अति आवश्यक है। यदि संभव हो तो शैया छोड़कर भूमि पर शयन करना चाहिए। कार्तिक का व्रत करने वाले को चाहिए कि वह तपस्वियों के समान व्यवहार करे, अर्थात कम बोले, किसी की निंदा या चुगली ना करे, वाद विवाद न करे, मन पर संयम रखे इत्यादि। पूरे महीने मांस, मदिरा, लहसुन, प्याज व तामसिक पदार्थों का सेवन ना करे, केवल सात्विक भोजन करना है। जो लोग तारा भोजन रखते हैं उन्हें एक बात का ध्यान रखना है कि तारा भोजन के व्रत व पंच भिक्खम के व्रत दोनों अलग-अलग रखने हैं। यदि आप सोचते हैं कि तारा भोजन में ही आपके भीष्म पंचक के तीन साल हो जाएंगे तो ऐसा नहीं है।
आपको तीन साल तारा भोजन करने के पश्चात अगले पाँच साल तक भीष्म पंचक के व्रत फलहार के अलग रखने हैं। इसका मतलब यह है कि कार्तिक के अंतिम पाँच दिनों में भी आपको अन्न खाना है, एकादशी को छोड़कर। और जिन लोगों के लिए पूरे माह के व्रत संभव नहीं है, वो केवल भीष्म पंचक या जिसे पंचभिखम भी कहते हैं, उनके व्रत पाँच साल के लिए रखेंगे, वो केवल फलाहार लेंगे। अब बात करते हैं तारा भोजन व्रत में क्या खाया जाए व क्या ना खाया जाए। पहले बात करते हैं आपने क्या नहीं खाना है। किसी भी प्रकार की दाल, पेठा, घिया, तोरी, बैंगन, मूली, साग, गोभी व अन्य कोई भी तामसिक पदार्थ व्रत में पूर्णतः वर्जित है।
आपको खिचड़ी, अचार या सरसों के तेल से बनी हुई कोई भी वस्तु नहीं खानी है।
अब बात करते हैं आप क्या खा सकते हैं। आलू, मटर, पनीर, दूध, दही, मेथी, सफ़ेद छोले, हरी मिर्च या कढ़ी, जिसमें आप सब्जियां ना डालें, आप ये खा सकते हैं।
कार्तिक कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी, जिसे नरक चतुर्दशी या छोटी दिवाली भी कहते हैं, उसको शरीर पर तेल लगा सकते हैं। अन्य दिन शरीर पर तेल लगाना भी वर्जित है। पूरा महीना व्रत रखकर महीने के अंत में उद्यापन करना होता है।
उद्यापन में पंडित व पंडिताइन का जोड़ा जिमाएं, उन्हें फल, फ्रूट, दक्षिणा व कपड़े अवश्य दें। उद्यापन पर अपनी सास या सास की उम्र की किसी महिला बुजुर्ग को साड़ी व सामर्थ्य अनुसार दक्षिणा देने का भी विधान है। व्रत आपको खिचड़ी और अचार से खोलना है, अर्थात खिचड़ी बनाकर मंदिर में पहुंचाएं, भगवान का भोग लगाएं, फिर उस खिचड़ी को अचार के साथ
खाकर ही आपने व्रत खोलना है।
व्रत के उद्यापन में पहले साल आपको सीधे देने हैं। आप चाहे तो प्रतिदिन सूखे सीधे की थाली लगाकर दक्षिणा के साथ मंदिर में दे सकते हैं। सीधे में आटा, दाल, चावल, चीनी, घी, नमक, कच्ची सब्जियां वे दक्षिणा रख सकते हैं। आप चाहे तो सीधा इकट्ठा एक साथ एक दिन भी दे सकती हैं। प्रतिदिन के आधा किलो सामान के हिसाब से कुल 16 किलो सामान करना है। आप 10 किलो आटा, 2 किलो चावल, 2 किलो चीनी, 1 किलो घी, 1 पैकेट नमक, थोड़ी दाल, कच्ची सब्जियां जैसे आलू, टमाटर और प्रतिदिन की दक्षिणा के हिसाब से पैसे दे सकती हैं। तारा भोजन के दूसरे साल के उद्यापन में आपको प्रतिदिन आधा किलो लड्डू के हिसाब से देने हैं। आप चाहे तो महीने के अंत में 32 पैकेट आधा आधा किलो लड्डू के बनवा ले, वह इसे पंडितों में बंटवा दे। साथ में दक्षिणा देनी है। पंडित पंडितानी का जोड़ा जिमाकर उन्हें कपड़ा, दक्षिणा, फल व मिठाई दें। तीसरा साल आखिरी साल होता है, उसमें उज्जवन थोड़ा ज़्यादा होता है, इसलिए उसकी जानकारी मैं आपको अगली वीडियो में दूंगी। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।